Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। Aarav रसोई का सामान रखने में अपनी माँ की मदद कर रहा है। क्या अंडे tray में ठीक से आ जाएंगे? कौन सा मर्तबान चावल के लिए सही है? वो एक थैले में कितनी गाजर रख सकता है? ये कहानी हमारे रोजमर्रा के जीवन में गणित से जुड़ी समझ के बारे में है। कहानी का शीर्षक है रसोई का सामान कहाँ जाएगा। Original story where do the groceries go by Pratham Books. कहानी लिखी है Aayushi Sanghrajka, चित्रांकन Aayushi Sanghrajka, हिंदी में अनुवाद Ruchi Sharma, कहानी का वाचन Asawari Doshi. Aarav, क्या तुम रसोई का सामान रखने में मेरी मदद करोगे? चीनी को चीनी के मर्तबान में रखना होगा। मिल गया। लेकिन मर्तबान में तो पहले से ही थोड़ी चीनी है। अम्मा, मुझे एक बड़ा मर्तबान चाहिए। हाँ हाँ हाँ, ये बिल्कुल ठीक है, ना तो बहुत छोटा ना ही बहुत बड़ा, Aarav ने कहा। अंडे फ्रिज में tray में रखने हैं। Aarav भागकर फ्रिज की ओर जाता है और tray निकालता है। वो गत्ते की tray में से अंडे गिनने लगता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। Aarav tray को देखते हुए कहता है, अरे tray में पहले से एक अंडा है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। Tray में दस अंडे रखने की जगह है। गत्ते की tray में आठ अंडे हैं। फ्रिज की tray में दस अंडों के लिए जगह है। उसमें पहले से ही एक अंडा रखा हुआ है। इसका मतलब अंडे इसमें ठीक से आ जाएंगे। Aarav, गाजर और टमाटर को इन थैलों में रखना है, लेकिन वो दो थैलों में नहीं आ पाएंगे, इसलिए तीन थैलों में रखना, अम्मा ने कहा। Aarav पहले गाजर गिनता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। फिर वो टमाटर गिनता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। पहले थैले में चार गाजरें आई, बची तीन गाजर दूसरे थैले में आ गए। छह टमाटर तीसरे थैले में बिल्कुल ठीक तरह से आ गए। Aarav थैले से चावल और राजमा के दो पैकेट निकालता है। राजमा चावल उसका मनपसंद है। अम्मा उसे दो मर्तबान देती है। एक मर्तबान दूसरे मर्तबान से बड़ा है। चावल का पैकेट राजमा के पैकेट से भारी है।
वो चावल को बड़े मर्तबान में और राजमा को छोटे मर्तबान में डालता है। Aarav थैले में देखता है कि और क्या बचा है। उसमें है उसके पसंदीदा बिस्कुट का एक पैकेट। Aarav, तुम इस कांच के मर्तबान में बिस्कुट रख सकते हो। Aarav ने मर्तबान को पूरा भर दिया, लेकिन अभी भी दो बिस्कुट बचे थे। अम्मा, मुझे पता है कि ये आखिरी दो बिस्कुट कहाँ रखने हैं। <laughs> गणित सब जगह है। Aarav ने रसोई का सामान रखने के लिए गणित के बुनियादी नियमों का उपयोग किया। चाहे ये जल्दी जल्दी में किया हुआ जोड़ घटाव हो या फिर ये देखने के लिए कि क्या अंडे ट्रे में ठीक तरह से आ जाएंगे, या चावल और राजमा के लिए मर्तबान चुनते समय आकार और मात्रा का विश्लेषण करना हो। थी ना ये मजेदार गणित की कहानी। तो ऐसी अलग-अलग कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर जरूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website है www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।